सुमो बैंक में कुछ डाकू घुस गए। एक डाकू ने गार्ड को बेहोश कर दिया। उसके बाद एक डाकू ने कैशियर पे कब्जा कर लिया और सारा कैश लूट लिया। तीसरा बदमाश सबको हैंड्स अप करवा के बंदूक तान कर खड़ा हो गया। अगला बदमाश मैनेजर के कमरे में घुस गया। तभी वहाँ गोलियाँ चलने की आवाज़ आई और वह तेज़ी से बाहर भागता हुआ आया और अपने दोनों बदमाशों से बोला, तुरंत भाग चलो, मैनेजर मर चुका है, जितना भी पैसा है सारा लो और निकल चलो यहाँ से। तुरंत detective को फ़ोन किया गया। detective भी तेज़ी से दौड़ता हुआ आया। गार्ड ने detective को बताया कि तीन बदमाश आए, उन्होंने मेरे पर हमला करके बेहोश कर दिया और बैंक में लूटपाट की। तभी बैंक के क्लर्क ने भी detective को बताया कि वो लोग तीन थे। पहले उन्होंने गार्ड को बेहोश किया, उसके बाद कैशियर से पैसा लूटने के बाद मैनेजर के कमरे में चले गए और मैनेजर को गोली मार दी। detective मैनेजर के कमरे में चला गया। तभी उसने देखा कि दीवार पर दो गोलियों के निशान थे, जबकि मैनेजर को एक ही गोली लगी हुई थी। दोनों गोलियाँ अलग अलग साइज़ की थीं, जिससे साबित होता था कि दो अलग अलग बंदूकों से गोली चलाई गई है। detective ने गौर से देखा तो लॉकर भी खाली था और उससे सारा पैसा निकाला जा चुका था। तभी detective ने देखा उस कमरे में आने के दो रास्ते थे, यानी एक रास्ते से डाकू आए और दूसरे रास्ते से खूनी आया था। तभी गार्ड अंदर आया और उसने detective को बताया, तीनों बदमाशों में से एक बदमाश ने चेहरे पर जोकर का मास्क पहना हुआ था और कैप पहनी हुई थी, जिसपे हिम सागर का टैग लगा हुआ था। detective तुरंत हिम सागर स्टोर पहुँचा। वहाँ पहुंचकर उसने मैनेजर से जोकर के मास्क और कैप के बारे में पूछा तो मैनेजर ने बताया, सर, कल एक आदमी इस तरह की कैप खरीद के गया है, लेकिन उसका पर्स यहीं गिर गया था। detective ने पर्स चेक किया तो उसमें से एक बियर बार की पर्ची निकली। detective तुरंत बियर बार पहुँचा और मैनेजर को पर्ची दिखाकर उससे उसके कस्टमर के बारे में पूछा। मैनेजर ने पर्ची देखकर कहा, अरे सर, ये बियर टर्मिनेटर तो मिस्टर असलम पीते हैं, इस वक्त वो बार में ही बैठे हुए हैं, वो देखिए, वो बैठे हुए अभी भी बियर टर्मिनेटर पी रहे हैं। मैनेजर को अपनी ओर इशारा करते हुए वह detective को उस तरफ़ आते हुए देखकर असलम तुरंत भागने लगा। detective ने दौड़कर असलम को पकड़ लिया और उससे जांच पड़ताल शुरू कर दी। असलम ने बताया कि वह तीन लोग बैंक लूटने के लिए ज़रूर गए थे, लेकिन जब वह बैंक के मैनेजर के पास गया तो लॉकर पहले से खुला पड़ा था और उसमें से पैसे चोरी हो चुके थे। उसने मैनेजर को डराने के लिए दीवार पर गोली चलाई थी, लेकिन तभी एक गोली की आवाज़ आई और मैनेजर की मौत हो गई। इसके बाद मैं और मेरे दोनों दोस्त डर के मारे वहाँ से भाग गए थे। ओके, तो तुम कहना चाहते हो कि जब तुम मैनेजर के पास पहुँचे उससे पहले ही कोई लॉकर से पैसे निकाल चुका था, लेकिन अगर पैसा चोरी हुआ तो बैंक मैनेजर चिल्लाया क्यों नहीं? और अगर बैंक मैनेजर भी मिला हुआ था तो चोर ने इसको गोली क्यों मारी? ये सब सोचते हुए detective तुरंत वापस बैंक गया।
उसने जाकर लॉकर पे फिंगरप्रिंट्स चेक किए। फिंगरप्रिंट्स बैंक मैनेजर के ही थे, जिसके बाद detective समझ गया कि चोर और बैंक मैनेजर दोनों मिले हुए थे। अब सोचने वाली बात यह थी कि चोर ने बैंक मैनेजर को क्यों मारा और हत्यारा कौन है। अब detective ने सीसीटीवी फुटेज चेक की तो सामने आया कि मैनेजर के रूम में ही कबर्ड के पीछे चोर छुपा हुआ था और जैसे ही असलम ने दीवार पर गोली चलाई, चोर ने तुरंत बैंक मैनेजर को गोली मार दी और मैनेजर की वहीं पर मौत हो गई। इसका मतलब है कि खूनी अभी भी बैंक में ही मौजूद है, क्योंकि दूसरे दरवाजे का उपयोग केवल बैंक के कर्मचारी मैनेजर के रूम में आने जाने के लिए करते थे और चोरी के बाद से कोई भी बैंक से बाहर नहीं गया है। detective ने तुरंत बैंक के पूरे स्टाफ को बुला लिया। उसे तीन लोगों पर शक हुआ, पहला गार्ड, दूसरा क्लर्क और तीसरा असिस्टेंट मैनेजर। detective ने तीनों की गहरी जांच पड़ताल की और असिस्टेंट मैनेजर को तुरंत गिरफ्तार कर लिया। असिस्टेंट मैनेजर के कपड़ों पर बैंक मैनेजर के कबर्ड के पीछे की दीवार की सफेदी लगी हुई थी। इसका मतलब वहां वही छुपा हुआ था और उसी ने बैंक मैनेजर की हत्या की है। असिस्टेंट मैनेजर ने बताया कि जब असलम ने दीवार पर गोली चलाई तभी उसने बैंक मैनेजर के ऊपर गोली चला दी और बैंक मैनेजर की मौत हो गई। इसके बाद मैं दूसरे रास्ते से निकलकर अपने केबिन में आ गया। detective ने पूछा, चोरी किए हुए पैसे कहाँ गए? तो असिस्टेंट मैनेजर ने बताया, वो मैंने खिड़की से बाहर फेंक दिए थे, जहां की मैनेजर का अगला पार्टनर खड़ा था और उसने पैसे उठा लिए होंगे। detective ने खिड़की के पास जाकर देखा तो वहां कोई भी बैग नहीं था। वह बाहर गया और पूरी जांच की तो पाया वहां गाड़ी के टायरों के निशान थे। शायद अगला चोर पैसे को गाड़ी में भरकर ले गया था। तभी detective ने अपनी गाड़ी निकाली और सामने जा रही गाड़ी का पीछा करना शुरू कर दिया। थोड़ी दूर आगे जाकर detective ने उस गाड़ी को रोक लिया और उसमें बैठे व्यक्ति को पकड़ लिया। वह detective को देखकर डर गया और उसने कहा, मैंने खिड़की के पास से पैसे नहीं उठाए हैं। मैनेजर को गोली लगते ही मैं डर गया था और वहां से भाग गया। बैंक मैनेजर का एक और पार्टनर था, शायद पैसे उसने उठाए होंगे, आप उससे जांच कर लीजिए। detective समझ चुका था कि बैंक मैनेजर का अगला पार्टनर कौन है। वह तुरंत बैंक की ओर चल दिया और वहां जाकर उसने गार्ड को पकड़ लिया। detective को शुरू से ही गार्ड पर शक था कि जब पहले ही चोर ने उसके सर पर डंडा मार के बेहोश कर दिया तो उसने तीसरे चोर का मास्क और टैग कैसे देखा। दूसरा, जब सारे चोर चले गए उसके बाद उसे एकदम होश कैसे आ गया। तीसरा, उसके जूतों पर वही मिट्टी और कीचड़ लगा हुआ था जो बैंक मैनेजर के पीछे की खिड़की की सड़क पर लगा हुआ था। अब detective ने पुलिस बुलाकर उन चारों को तुरंत पुलिस के हवाले कर दिया और उन्हें जेल में बंद कर दिया गया।